दोस्तो आज इस वीडियो में बात करने वेला हूँ Raspberry Pi computer के बारे में Raspberry Pi computer को simple language मैं समझाउगा और मैं इस वीडियो में बताने बाला हूँ Raspberry Pi computer क्या होता है ये कैसे काम करता है और इसको हम कहां-कहां use कर सकते है तो वीडियो को एड तक जुरूर देखिएley और दोस्तो एंड में मैं आपको इस computer का budget भी बताने बाला हूँ, क्यों अगर आप इसको त्यार करते हो तो हमें कितना खर्चा आएगा, तो इस खर्चे के लिए आप मैं इसको दो category में आपको बताने बाला हूँ, एक तो new और old, old एसेंबल करते हैं, तो हमें कितना खर्चा आएगा, तो वीडियो को end तक जरूर देखिएगा, आपको detail में इसके बारे में देखने को मिल जाएगा, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो, तो वीडियो को like करने के साथ चैनल को subscribe जरूर कीजएगा, ताकि future में भी आपको इसी तरह का content वीडियो देखने को मिल स है, जैसी का आप अपने screen पर देख सकते हो, यह किसम का बहुत में सस्ता computer है, जिसका develop तो इसलिए किया गया कि इससे हम कुछ education के काम में यूज कर सके, हमें कि जब कोई project बनाना दो तो हम इसको project में यूज कर सकते है, रास्वेरी Pi का जो main PC भी है, इस पी हमें कुछ input और output क ports वगेरा देखने को मिल जाता है, तो मैं एक एक करके आपको इसके ports के बारे में बता देता हूँ, सब सब पहले आप देख सकते हो, यहाँ पर हमें power input का port मिल जाता है, जिसके थुरू हम इसको power देते है, उसके बाद यहाँ पर हमें display output का port मिल जाता है, यहाँ पर आप दे दिया गया है दोस्तों यह जो headphone jack है इसमें हमें audio video दोनों का support मिल जाता है उसके बाद USB ports देख सकते हो Ethernet ports देख सकते हो और यहाँ पर GPIO pins भी मिल जाता है अब हम इसके storage के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर हमें RAM देखने को मिल जाता है जो कि हमें 1 GB का हो सकता है 2 GB और 4 GB यहाँ पर available हो जाता है और यहाँ पर processor दिया गया है तो यह तो हमारा main Raspberry Pi का chipset दिया गया है तो दोस्तों इन simple यहीं अगर में बताओं तो आप इसको computer तो बनाई सकते हो उसके इलावा बहुत सारे प्रोजेक्ट में भी इसको यूज कर सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो फर्स्ट नमबर पर आप इसको कंप्यूटर के तरह यूज कर सकते हो आप इसे एक स्मार्ट बॉक्स बना सकते हो अगर आप अपने टीवी में इंटरनेट चलाना चाहते हो तो स्मार्ट बॉक्स बना सकते हो वहाँ पर आप आप अनलाइन कुछ भी यूटूब बगेरा देख सकते हो आप बहुत ही अलग अलग तरह के प्रोजेक्ट में इसको यूज कर सकते हो आप इसकी मदद से रोबोट बना सकते हो आप वैदर फॉरकस्ट करना चाहते हो उसके लिए यूज कर सकते हो कोई स्मा रासवेडी पाई से एक कंप्यूटर कैसे बनेंगे तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक कंप्यूटर करने के लिए हमारे पास क्या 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 होना चाहिए तो एक रासवेडी पाई कंप्यूटर को एसेंबल करने के लिए हमारे पास सबसे पहले एक रासवेडी पाई ह होना चाहिए यहां पर आप कोई भी रास्वेडिपाई यूज कर सकते हो जैसे कि रास्वेडिपाई जीरो रास्वेडिपाई टू थिरी या फिर फोर उसके बाद हमें चाहिए एक SD Card जो की Class 10 का हो आप Local SD Card इसमें यूज मत किजेगा नितों खराब हो सकता है उसके बाद हमें एक चाहिए डिस्पले यहां पर दोस्तों आप अपने एक LCD TV यूज कर सकते हो आपके पास कोई मोनिटर पढ़ा है तो आप कंप्यूटर का मोनिटर यूज कर सकते हो जिसमें की HDMI सपोर्ट होना चाहिए उसके बाद आपको चाहिए कीवोड और माउस यहां पर आप कोई भी कीवोड माउस यूज कर सकते हो और पाबर सुस के लिए आपको एक चाहिए फाइव वोल्ट का चार्जर आप यहां पर बेसिक के अपने फौन का भी चार्जर यूज कर सकते हो और उसके बाद हमें चाहिए एक computer और laptop और laptop का main हमारे काम होता है इसमें operating system को install करने के लिए, अगर आपके पास एक computer या laptop नहीं है तो आप कहीं से भी operating system इसमें install कर सकते हो, तो आप हम देखते हैं इसको हम एसेंबल कैसे करेंगे, सबसे पहले जो भी आपको पास SD card है, class 10 का हो दोस्तों रासवेरिपाई का एक डिफॉल्ट रस्बियर्ण ओप्रेटिंग सिस्टम आ जाता है आप उसको इस्टाल कर सकते हो या फिर कोई और इस्टाल करना चाहते हो तो यूटूब पर देख सकते हो कि वह यह कैसे इस्टाल किया चाता है आपको टुटोरियल बहुत सारी देखने को मिल जाएगा उसको बाद हम कनेक्ट करना देखते हैं तो एसडी कार्ट को सबसे पहले हम रासवेरिपाई में लगाएंगे उसके बाद इसमें हम जो मोनिटर है हमारा डिस्प्लिक साथ कनेक्ट करेंगे HDMI के थुरूँ उसके बाद हम कीबोर और मौस अटैच करे यह इंटरफेस देखने को आपको मिल सकता है आपके अपने डिस्प्लेइप तो रासवेरिपाई अप्लेटिंग सिस्टम क्या है यह कैसी काम करता है इसके बारे में आपको एक नेक्स्ट वीडियो आप देख सकते हो तो दोस्तों आप इसके हम बात करते हैं बजट की अग अगर तो आप इसकेtail मिलता है तो आप सगोर और रासवेरिपाई कोई कर सकते ओ, अब बात करें स्थीरु लेसो कितना है तने बात करें ग्रान लेक्स वैंड क्भाइळ नो रासृषわかं ऐसे निलू का अगर सब絡़ाई पाइट के बात करें तो बात के समेANS से स्टार्टिं पर देखने को मिल जाता है उसके बाद मोनिटर की बात करें मोनिटर आप नियू ले सकते हो नियू की बात करें तो हमें मार्केट में मिल जाता है और आप अपने लोकल की बात करें कि बात करें तो हमें अगर नियू बजजट देखें तो हमें छे से सात हजार एक computer ready करने में लग जाता है अगर हम old component यूज करते हैं तो हमें ये 4000 तक फुरा set मिल सकता है ये आप you depend अगर आप new चाहते हो तो new लिजा सकते हो और old चाहते हो तो old भी त्यार कर सकते हो तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही उम्मिद करता हूँ आपको ये कॉंटेंट और वीडियो अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करके जाईएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो दोस्तो आज इस वीडियो में इतना ही मिल